शिरी मान हमारे राजा भहिया जी जोकी राश्टिय अध्यक्ष जी आप लोगों के तहे दिल में वास करते हैं और राजा रानी जी का आशिरवाद जामो की राजा और रानी जी का आशिरवाद सदेयो लफीश चोधरी जी को निला है और आप लोगों का चुनाव बहुत अच्छा बन चुका है जोकी आप लोग नद्दीक से देख रहे हैं राजा वहिया की आरी जीत की तरफ तेजी से बढ़ चुकी है जोकी गवरी गंज की धर्ती पर चानिस से पचास हजार ओटों से अधिक से फिजे प्राप्त करेगी क्योंकि नफीश चौधरी जी की जमीनी मुहबब राजा रानी जी का आशिर्वाद और आप लोग जानते हैं कि 21 वार से नारायर सजेव आप लोगों के बीच में थे हैं बने रहेंगे आज कोई कितना कुछ भी कहे आप लोगों को दिखाई देने लग गया है कि आरी सब पर भारी है क्योंकि राजा रानी की आरी है चन सक्ता की आरी है राजा भाईया की आरी है और गौरी गन्मे बिधायक की नफीश चौधरी की बारी है बारी है महर लगेगी आरी पर जो कि आप लोग भली भाग लगाने के लिए तैयार हो चुके है राजा साहब जी का अशिर्वाद है महाराली जी का अशिर्वाद है जिस वजे से आप लोगों के भी मनोबल बढ़ते चले जा रहे हैं मुसाफिर खाना में नफीश चौधरी जी राजा साहब जी के आशिर्वाद से आज कई दिनों से चुटे हैं जो कि मुसाफिर खाना के जितने भी सम्मानित लोग हैं सब आपका परचार परसाड कर रहे हैं वो बुसाफिर खाना भी आप भारी बहुमत से जीत की तरह बढ़ चुके हैं और साइगर बलाग भी राजा जी के मुहबबत से आशिर्वाद से वहाँ के जितने सम्मानित लोग हैं जंसक्ता प्रकिल को बढ़ाने का कार कर रहे हैं कार करताओं के मनोबल को बढ़ाते हुए साइगर भी मलाग आप भारी से मभारी मतों से जीत की तरह आगे बढ़ रहे हैं हमें किसी और पार्टी से कोई मतलब नहीं है आप लोगों ने पहले भी देखा सन 2016 से नारायर नफीस के साथ एक ही रड़ लगाए बैठे रहते हैं कि ना से नारायर और ना से नफीस ये दोलों नहीं लेते किसी से फीस बल्कि जनता को देते हैं जो भी जनता कहता है उसके वादों की फीस तभी तो जनता की निकल जाती है खीस मुहर लगा देते हैं राजा जी के और महारानी जी नफीस चोधरी के खाने में मुहर खटा-खट लगा देती हैं इसलिए बार बार होती है राजा और रानी की जीत नफीस चोधरी की जीत क्यो को पूर विलाम लेते हुए राजा रानी जिन्दाबाद, राजा भीया जिन्दाबाद, नफी चोदरी जिन्दाबाद, इलेक्शन जीती है, क्योंकि आप लोगों का इलेक्शन है, धन्वाद, सही बाद, सही बाद.